नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि MPPSC की जो भर्ती होनी थी मध्य प्रदेश प्रशासनिक सेवा में और साथ में ही उन्होंने भर्ती करनी थी मध्य प्रदेश राज्य वन सेवा में, और इन दोनों की जो टोटल पोस्ट निकाली गई थी वो 283 थी, ठीक है। और अभी तक इसका फॉर्म खुला नहीं था। तो अभी आपने देखा होगा, अगर आपने पिछला वीडियो देखा हुआ तो मैंने बताया था कि मैं आपको रिमाइंडर के तौर पर फिर से एक वीडियो बनाऊँगा, बताऊँगा। तो इसका जो फॉर्म भरने का डेट है वो 10 जनवरी यानी कि आज से ही शुरू हो गया है और आप ये फॉर्म दोपहर 12 बजे से विंडो ओपन हो जाएगी, आप जाकर के इसे भर सकते हैं और टोटल 9 फरवरी तक आप जाकर के इसे भर सकते हैं, है ना। इतना समय आपको मिलेगा। लेकिन मान लीजिए आपसे कोई गलती हो जाए इसमें कुछ, तो ये मत सोचिएगा कि 10 जनवरी के 10 जनवरी जिस दिन आपने फॉर्म भरा उस दिन आपकी गलती सही हो जाएगी। देखिए ये तो पता है आपको कि गलती सही करने पर पचास रुपये एक्स्ट्रा लगते हैं, ठीक है, लेकिन 10 जनवरी को गलती नहीं सही होगी। आपको अगर कोई गलती हुई है तो आपको 15 जनवरी तक रुकना पड़ेगा, क्योंकि इनका गलती सुधार जो विंडो है वो 15 जनवरी से ओपन होता है और ये जो अंतिम तिथि है ना आपकी फॉर्म भरने की 9 फरवरी, उससे दो दिन आगे तक रहता है, यानी 11 फरवरी तक ये विंडो ओपन रहता है, समझ गया। तो गलती वाले विंडो 15 जनवरी शुरू होंगे और 11 फरवरी को बंद होंगे, और जो आपके नॉर्मल फॉर्म वाले विंडो हैं वो 10 जनवरी से आज से 12 बजे दोपहर में शुरू हो जाएंगे और 9 फरवरी तक चलेंगे, ठीक है। तो MPPSC की इस फॉर्म को आपको भरना है। बाकी जानकारी मैंने आपको दे के रखी हुई है, जैसे कि ये मैंने बताया था आपको कि ये उसकी आधिकारिक वेबसाइट है, जैसा कि मैंने कहा 12 बजे तक याद रखेंगे इस बात को, और वही सब लिखा हुआ है जो मैं आपको अभी थोड़ी देर पहले बता रहा था, ठीक है। और परीक्षा कब से होनी है, कई लोग ये बोलते हैं। देखिए परीक्षा का जो एडमिट कार्ड है वो मैं बता देता हूँ आपको कि 15 अप्रैल को जारी होगा, जो वो नोटिफिकेशन में दिखा रहे हैं उस हिसाब से। और जो परीक्षा है आपकी भैया वो 24 अप्रैल से शुरू हो जाएगी। दो पालियों में होती है, जिन्होंने दी होगी उन्हें पता ही होगा, ठीक है। 10 बजे शुरू होती है, एक पहली वाली पाली जो 10 से 12 है और दूसरी जो पाली है वो दोपहर में होती है सवा दो से सवा चार तक की, ठीक है। तो ये पालियाँ भी बता दी, एडमिट कार्ड कब आएगा ये भी बता दिया मैंने, 15 अप्रैल के आसपास। तो समय कम है, तैयारी हिसाब से जारी रखें और शुरू करें। और पदों की जानकारी आपको पहले ही दे दी मैंने, दो सौ तिरासी पद हैं, पद ज़्यादा नहीं है। अब देखिए एज आपको पता है कि मिनिमम जो है 21 तो सब में ही होनी चाहिए। अब क्या होता है कि मान लीजिए ये जो MPPSC की जॉब है, इसमें जो भी जो इसमें वर्दी वाली जॉब जो है ना, जितनी वर्दी वाली जॉब होंगी, जो वर्दी वाली रैंक होंगी, तो उनके लिए जब आप अप्लाई करें तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपकी उम्र 33 से ऊपर नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और बाकी वर्दी को छोड़ करके अब जितनी भी इसमें जॉब्स हैं MPPSC में, चाहे वो वन सेवा की हो, चाहे वो प्रशासनिक सेवा की हो, राज्य की, मध्य प्रदेश की, तो उसके लिए बाकी सबकी उम्र 40 है। मतलब सिर्फ जो वर्दी वाली जॉब होंगी इनमें सिर्फ उन्हीं की लिमिट थर्टी थ्री है, बाकी सबकी 40 है, ठीक है। इसका ध्यान रखेंगे। और शैक्षणिक योग्यता सबको पता ही है कि मान बस आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए, सिंपल, चाहे वो कोई भी हो, ठीक है। और आवेदन शुल्क सबको पता है कि भैया जो अनारक्षित हैं यानी सामान्य वर्ग हैं उनके लिए 500 है, और जबकि जो आरक्षित वर्ग होता है उनके लिए 250 है, ठीक है। तो बस इतनी सी जानकारी आपको देनी थी मुझे, है ना, एक रिमाइंडर के तौर पर भी। बस दोस्तों, तो अपनी तैयारी जारी रखें और इस फॉर्म को भरें, ठीक है, और सफल बने। जय हिंद।